ये जो we want Cody we want Rocky चल रहा था, ये सोशल मीडिया के लिए ही था क्या सर? क्योंकि आज Monday Night Raw में
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज हुई Monday Night Raw के एपिसोड के बारे में, जिसको लेकर एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा थी क्योंकि इतना सब जो सोशल मीडिया पर ड्रामा हो रहा उसके बाद अब Cody Rhodes क्या करेंगे, उनका क्या डिसीजन आने वाला है, रेसलमेनिया का मैच क्या होगा, उसके बारे में कुछ क्लैरिटी हम लोग शो से एक्सपेक्ट कर रहे थे। और सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग होती है वो होती है हमारे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन और रोमन रेंस की भाषा भाषा में बोले तो एक टा, एक टांग पर जो खड़ा चैंपियन है सेथ रॉलिंस, उनसे सेथ रॉलिंस आते हैं और सेथ रॉलिंस जब आए तो क्राउड ने उनको बहुत अच्छा रिएक्शन दिया। सेथ रॉलिंस माइक पर आके पहली बात ये बोलते हैं कि भाई ये बहुत तगड़ा रिएक्शन था, और वो बोलते हैं कि पूरे एक हफ्ते में बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ, और जैसे ही होता है ना क्राउड ने बू करना शुरू कर दिया और उन्होंने सीधा वहां पर we want Cody के चैंट लगाना शुरू कर दिया ऑन Monday Night Raw. मतलब अभी Raw शुरू हुई हुई है, सेथ रॉलिंस ने कुछ ज्यादा बोला नहीं और क्राउड ने बता दिया था कि आज इस शो पर क्या करने वाले हैं। इसके बाद वो बोलते हैं तुमको कोडी चाहिए, मुझे भी कोडी चाहिए, और जब ये बात सेथ रॉलिंस ने बोली ना तो क्राउड ने उनको बू करना शुरू कर दिया। इसका मतलब कि क्राउड वहीं से बता रहा था भाई सेथ देख तो ठीक है, अच्छा है जो भी है, लेकिन तू कोडी के पास मत जा, क्योंकि अगर सेथ रॉलिंस कोडी के पास गए तो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के मैच के लिए ही Cody Rhodes को जाना पड़ेगा, जो कि आपको पता है इस पॉइंट पर फैंस चाहते नहीं है। इसके बाद वो जो है ऐसा बोलने से उनका मतलब था कि वो Cody Rhodes को बुलाना चाह रहे थे। Cody Rhodes की एंट्रेंस होती है और मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है कि क्या रिएक्शन मिला होगा यहाँ पर क्राउड को। एक बात आज का रिव्यू करने से पहले, आज का क्राउड बहुत ज्यादा घटिया था, मतलब बहुत ज्यादा घटिया था वो तो ये इतना सब कुछ मूवमेंट चला था तो जाके वो थोड़े सा ऐसा लगा था उनके अंदर कुछ है, वरना अगर आज शो पर अच्छा क्राउड होता तो मुझे लगता कहानी और अलग हो सकती थी RAW की। इसके बाद वो आके बोलते हैं, इसके बाद जब Cody Rhodes अपनी, Cody Rhodes अपनी एंट्रेंस कर रहे होते हैं तो पैट मैकेफी बोलते हैं कि unless you are living in a cave, तुमको पता होगा कि सोशल मीडिया पर लगातार तीन दिन से क्या चल रहा है। तो ये कमेंट्री में बात एडमिट हो गई थी, क्योंकि हमको ये भी डाउट था कि ऐसा तो नहीं होगा कि WWE सारी चीजों को इग्नोर करने वाले, कुछ बात नहीं होगी, ऐसा कुछ भी नहीं था। कमेंट्री से बोला जाता है और हैशटैग we want Cody वाली चीज भी बोली जाती है। तो इससे ये चीज क्लियर थी कि WWE भी इस बात को एडमिट कर रही है, मतलब बता रही है कि हाँ भाई Cody Rhodes के साथ ये सब कुछ चल रहा है। अब वो रिंग के अंदर आते हैं, बोलते हैं world heavyweight champion Seth Rollins, हम दोनों रिंग में खड़े हैं, what do we want to talk about. और जब उन्होंने बोला ना तो क्राउड ने थोड़ा सा इसके ऊपर बू किया और उसके बाद ROCKY SUCKS के जो चैंट हैं वो होना शुरू हो जाते हैं। क्लियरली जैसा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि क्राउड भाई रिएक्ट करेगा इन चीजों के ऊपर जो पूरे टाइम से चल रही है, क्राउड ने यहां पर किया। और माइकल कोल कमेंट्री से बोल रहे होते हैं इट्स 1996 अगेन, क्योंकि उस टाइम पर आपको पता है जो रॉक है उनको ऐसी ट्रीटमेंट मिलती थी। तो ये, ये मतलब मैं कमेंट्री वाली चीजों, क्राउड वाली चीज इसलिए इतनी बता रहा हूं क्योंकि आज ये ज्यादा मैटर करने वाली थी कि शो पर क्या चल रहा है स्टोरी लाइन के साथ साथ। इसके बाद क्या होता है, आ, सेथ रॉलिंस बोलते हैं कि मैंने ये तो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि मैं ये सुनूंगा जब ROCKY SUCKS के चैंट लग रहे होते। तो सेथ रॉलिंस ने भी खुल के, मतलब ऐसा नहीं था कि चीजें छुपाई जा रही हैं, ROCKY SUCKS के चैंट अगेन लगते हैं। Cody Rhodes ने जब इतना सारा उनको रिएक्शन मिला तो क्राउड की तरफ देखकर अपने ऐसे आर्म्स को ऐसे किया, तो वो भी बता रहे थे भाई वो कितने ज्यादा खुश हैं और Cody Rhodes को देख के तो ऐसा लगा था भाई ये बंदा बस रो ही ना दे, क्योंकि इतना अच्छा रिएक्शन, इतना अच्छा सपोर्ट क्राउड की तरफ से मिल रहा था। इसके बाद Seth रॉलिंस आते हैं मुद्दों के ऊपर। देख देख Cody Rhodes, मैं समझता हूं कि तेरे साथ क्या चीजें चल रही हैं। मैंने जो लास्ट वीक कहा था ना, अब भी मैं उसी पॉइंट पर खड़ा हूं कि ये जो मेरे पास चैंपियनशिप है ये सबसे ज्यादा प्रेस्टीजियस है। ये कहने पर Seth रॉलिंस को क्राउड की तरफ से बू होना शुरू हो जाती है, क्योंकि जब वो ये बात बोल रहे हैं तो इसका मतलब कि वो Cody Rhodes को कन्विंस करवाना चाह रहे हैं कि तू मेरे से ही आके फेस कर। उसके बाद वो बोलते हैं मैं तेरे सब ऑनेस्टली बात करना चाहूंगा, जितना तुझे ये मैच चाहिए उतना ही ये मैच मुझे चाहिए। मतलब आज तो Seth रॉलिंस ने कोई अपना दीन ईमान धर्म ही नहीं रखा कि एज चैंपियन होने के नाते भी वो ना बोले ये बात। मतलब सोच रहे हो चैंपियन खुद ये होता ना एक अनार सौ बीमार, यहाँ पे जो अनार है अब वो ही बीमारों के पास खुद जा रहा है, तो ये वाली सिचुएशन हो गई यहाँ पे। इसके बाद भी चैनल पर अभी रेसलमेनिया से रिलेटेड एक वीडियो आने वाली है, जो पूरी situation Roman Cody Seth Rock वाली चल रही है, तो चिपके रहना चैनल से। इसके बाद Seth रॉलिंस बोलते हैं मैं पहले से बहुत बेटर हो चुका हूँ, पहले वाली चीज क्योंकि इतनी बार वो हार चुके हैं सेथ, Seth रॉलिंस Cody से, वो बोलते हैं अब मैं बेटर हो चुका हूँ और ये जानने के लिए एक ही तरीका है कि तू और मैं एक साथ फाइट करें एट रेसलमेनिया। इस पर फिर से जो है क्राउड की तरफ से उनको बू मिलना शुरू हो जाती है। अब एंट्री होती है हमारे सबसे स्मार्ट बंदे Drew McIntyre की। Drew McIntyre की एंट्रेंस होती है और बोलते हैं कि अभी जब मैं बात कर रहा हूं उसका मतलब मैं सारे बिहाफ पर बात कर रहा हूं, ये क्या चल रहा है, तू तू तुम दोनों रिंग में साथ में क्यों खड़े हुए हो? अभी जो रेसलमेनिया का पाथ होना चाहिए था वो कुछ वो कुछ ऐसा होना चाहिए था, क्योंकि मैं भी सीएम पंक को हेट करता हूं, Seth रॉलिंस तू भी पसंद नहीं करता Seth रॉलिंस को, तो हमको जाना चाहिए था, हमको वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप के रेसलमेनिया मेन इवेंट की बात करनी चाहिए थी। और Drew McIntyre as a heel जब चैंपियनशिप की बात कर रहे हैं तो क्राउड इस पर उनको यस चैंट कर रहा है, क्योंकि सबको पता था कि अगर ड्रू और सेथ का मैच हो रहा है तो उसका मतलब कि कोडी की डायरेक्शन अलग होगी। तो बड़ा ही अजीब सा माहौल था ये कि हील बंदा बात बोल रहा है तो उसको कभी बू मिल रही है, कभी चीयर मिल रही है। Seth रॉलिंस को कभी तगड़ी चीयर मिल रही है, लेकिन कभी उनको बू मिल रही है जब वो ऐसी बात बोल रहे हैं कि उनको Cody Rhodes के साथ मैच चाहिए। इसके बाद वो बोलते हैं कोडी से, कोडी भाई देख तूने इस मूवमेंट को अर्न किया है, हमको let down मत कर, मुझे मत कर, इन फैंस को मत कर, तुझे अपनी स्टोरी फिनिश करनी है। Drew McIntyre का फिर से चैंट हो गया, सोचा हील के तौर पर उनको चैंट मिल रहे थे। उसके बाद वो बोलते भाई अपने डैड को let down तू मत करना, तू जा, लास्ट ईयर भूलना मत तेरे साथ क्या हुआ था। तो अब वो काउंसिल करने लगा एक तरीके से Cody Rhodes को कि भाई अब तुझे क्या करना चाहिए। इसके बाद क्या होता है, Seth रॉलिंस कहते हैं Drew McIntyre को भाई तू चुप हो जा, तू अपने आप को बीच में कहां से डाल रहा है, तो ये तो ऑलरेडी मैं हरा चुका हूं। इस पर Drew McIntyre बोलते हैं कि देखो ये जो टाइटल है ना, ये title is the best case, क्या बोला था उन्होंने कि may the best man win वाला केस है यहाँ पे, क्योंकि ये टाइटल के लिए जो सही बंदा होता है वही जीतता है, और दूसरा टाइटल जो रोमन वाला उसमें हमेशा ब्लड लाइन वाले मेंबर्स आ जाते हैं तो वो कहानी खराब कर देते हैं। इसके बाद Drew McIntyre ने अपनी एक मर्च निकाली और उस मर्च के अंदर हम लोगों ने देखा कि उन्होंने वो जो सीएम पंक को मतलब वही वाली जो उन्होंने मीम लगाया हुआ था, Seth रॉलिंस के उसी पॉइंट का जवाब भी Drew McIntyre ने दे दिया कि भाई तू भी क्यों कोडी से लड़ रहा है, तू भी तो बहुत बार हार चुका है, उससे तो तेरा भी कोई सेंस नहीं बनता। एंड then यहाँ पे Cody Rhodes कुछ बोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन ड्रू मैकेंटायर उनको बोलने नहीं देते और सेथ से कहते हैं भाई अब टाइम आ गया, तूने बहुत टाइटल को तू आगे लेके आ गया, अभी मैं टाइटल तेरे से लूंगा। ग्लासगो केस उन्होंने लगाई। इसके बाद Cody Rhodes उनके ऊपर अटैक लॉन्च करते हैं और ड्रू मैकेंटायर को वहां से भगना पड़ जाता है। तो ड्रू मैकेंटायर को डब्ल्यू डब्ल्यू ने बड़े मस्त तरीके से यहाँ पे मिक्स में डाला और ड्रू मैकेंटायर के चेहरे पर तो हंसी ही थी। अब इसके बाद शो पर अगली चीज होती है fatal four way tag team match DIY versus New Day versus Creed Brothers versus Imperium के बीच में। जो भी टीम जीतती फिर उसका आगे जाके मैच होता टायलर बेट और पीट डन के साथ में, फिर वो जो है चैंपियनशिप के लिए आगे मैच लड़ते। तो मीट इन द मिडल के साथ इस मैच में जो डीआईवाई है उनकी विक्ट्री हो जाती है। एक वो मूवमेंट बड़ा सही था इस मैच में, तोमास चैम्पा ने जो है व्हाइट नॉइस मारा और जेवियर वुड्स को पकड़ के और सबके ऊपर वो गिर जाते हैं। क्राउड यहाँ पे भी जो है चैंट वगैरह लगा ही रहा था। इसके बाद बैकी लिंच और शेना बेजलर का मैच आता है क्वालिफिकेशन के लिए, एलिमिनेशन चेंबर मैच के लिए, क्योंकि वहां पे जो जीतेगा वो रिया रिप्ली को फेस करेगा फिर चैंपियनशिप के लिए आगे जाके। तो बैकी लिंच ने यहाँ पर मैच में शेना बेजलर को हरा दिया, मैन हैंडल स्लैम लगा, बहुत बेकार तरीके से लगाया भाई, ऐसा ये तो उल्टा शेना बेजलर की बेइज्जती हो गई कि ये तो बस गिरी ही वो जरा सी और इस पर पिनफॉल कैसे हो गया। इसके बाद एडम पियर्स होते हैं बैक स्टेज से और वो ड्रू मैकेंटायर के ऊपर फाइन ठोक देते हैं इस बात के लिए कि ये जो तू भी मैच फैला रहा है इस समय सही नहीं है, जब तुझे अपने बैंक बैलेंस में जो जीरोस हैं वो कुछ कम दिखेंगे। हालांकि ड्रू मैकेंटायर को ज्यादा फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि उनको पता है कि वो मस्ती कर रहे हैं और उनको सिर्फ चीजें खराब करनी है। इस समय ऐसा कुछ कैरेक्टर लेके चल रहे हैं ड्रू मैकेंटायर। नेक्स्ट शो पर होती है रिया रिप्ली। रिया रिप्ली बहुत ज्यादा गुस्से में थी, इतने गुस्से में थी कि उन्होंने बोला मैं यहाँ पर कोई एलिमिनेशन चेंबर क्वालिफिकेशन मैच किसी की बात नहीं करी, मुझे नाया जैक्स चाहिए। एडम पियर्स आते हैं और कहते हैं रुक जा, थम जा, संभल जा, तुमको भी पता है मैच हम कब करने वाले हैं, ये मैच हम करेंगे एलिमिनेशन चेंबर में जब तुम दोनों रिंग में होंगे इस विमेंस वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए। ऐसा करने के बाद ही नाया जैक्स का थीम सॉन्ग प्ले हो गया। रिया रिप्ली क्या घंटा गुस्से में थी, उससे ज्यादा नाया जैक्स गुस्से में थी, मारने के बाद उन्होंने आगे बजा भी दिया रिया रिप्ली को। और ये देख के काफी ऑकवर्ड और वियर्ड सा लग रहा है कि यार इतना तगड़ा रेन होने के बाद भी नाया जैक्स इतनी बुरी तरीके से रिया रिप्ली को पटक रही है और वो देख के अच्छा लग रहा है क्योंकि उससे नाया जैक्स कितनी एक लेजिट थ्रेट है रिया रिप्ली के लिए वो समझ में आ रहा है। तो ये चीज भी डब्ल्यू डब्ल्यू बहुत मस्त तरीके से दिखा रही है और वुमेन्स डिवीजन में भाई इंटरेस्ट पता नहीं कैसे डेवलप हो रहा है मेरा इस फ्यूड में, क्योंकि काम ही डब्ल्यू डब्ल्यू स्टोरी टेलिंग में इतना अच्छा कर रही है। इसके बाद मिक्स टैग टीम मैच आता है Akira Tozawa Maxxine Dupri versus Valhalla and Ivar के बीच में। क्या ही बताऊं यहाँ पे ज्यादा, W S M middle rope से जाके आईवार ने ठोक दिया और इस तरीके से जो टीम है आईवार और वालहाला की वो यहाँ पे जीत जाती है। शो पर अगली चीज होती है the Miz versus JD McDonagh का मैच और इस मैच में भी we want Cody के बहुत लाइट चैंट्स हो रहे थे। आर-ट्रुथ आते हैं, टी शर्ट्स वगैरह उन्होंने देना शुरू कर दिया और हमने फिर ये सीन देखा कि उन्होंने टी शर्ट जाके वो डोमिनिक को भी पहना दी, जिसकी वजह से जेडी मैकडोना पता नहीं डिस्ट्रैक्ट हो गया क्या हो गया, स्कल क्रशिंग फिनाले आता है और मैच में जो विक्ट्री है वो हो जाती है द मिस की। इसके बाद भी जो आर्ट होता है वो सारा जो सामान है अपने जो पैसे बिखरे हुए उसी को बटोर रहे, तो रिएक्शन बहुत और पॉप बहुत अच्छा मिला था जिस टाइम पर ये आर-ट्रुथ की एंट्री हुई थी। बैक स्टेज से ब्रॉन ब्रेकर भी थे एडम पियर्स के साथ में और इससे ये चीज कहीं ना कहीं पता लग रही है कि अब ब्रॉन ब्रेकर का Monday Night Raw में ही सीन बनने वाला है। अभी तो उनके बीच कोई अग्रीमेंट चल रहा है तो वो डब्ल्यू डब्ल्यू भी दिखा रही है सस्पेंस की तरह, लेकिन इवेंचुअली शायद Monday Night Raw में ही लैंड करने वाले हैं ब्रॉन ब्रेकर। अगली चीज होती है गाइस शो पर गुंथर का सेलिब्रेशन 600 दिनों का। गुंथर रिंग में आते हैं, जियोवानी विंची और लुडविग काइजर मैच हारने के बाद भी बड़े सूट बूट बढ़िया से बैठे हुए खड़े हुए हैं वहां पे कि चलो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा ज्यादा। इसके बाद क्या होता है वो बोलते हैं एक चीज जो कभी भी नहीं बदलने वाली वो है कि मैं हूँ ग्रेटेस्ट इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन, 600 दिनों से हूँ, ये वो सबको जो गुंथर ने चीजें अचीव की हैं वो उसके बारे में बात करते हैं और कहता है भाई अब तो कोई मेरे लिए कॉम्पिटिशन ही नहीं बचा, कोई आओ तगड़ा, कोई कुछ करो, मुझे मेरे को मैच चाहिए। जे ऊसो का थीम सॉन्ग गाइस यहाँ पे प्ले हो जाता, बड़ी मस्त चीज लगी। और उसके बाद जिस तरीके से उनके आ, आने के बाद जो गाने पर लोग उछलते हैं, उनके थीम सॉन्ग को उछलते हैं, वो देख के बहुत सही लगा। रिंग में आते हैं वो तो गुंथर कहते हैं मुझे लग रहा है कि तू मेरे डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, लेकिन जे ऊसो बिल्कुल ऑपोजिट बोलते हैं, मैं, मैं तेरी कोई डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा, तू ग्रेटेस्ट चैंपियन है, लॉन्गेस्ट चैंपियन है, 600 दिन हो चुके हैं। इस पर जब जब वो बोल रहे थे ना तो क्राउड यीट यीट हर एक सेंटेंस के बाद बोल रहा था, तो वो और भी ज्यादा कूल लग रहा था। यहाँ पे उसके बाद गुंथर भी थोड़ी तारीफें करता है कि तू most decorated tag team champions में से है, लॉन्गेस्ट रेनिंग तुम चैंपियन हो, लेकिन तूने इसके लिए किया क्या है, सिर्फ 50% वर्क। इसके बाद पैट मैकेफी क्राउड कमेंट्री से बोलते हैं नो ईट, क्योंकि गुंथर के हर बार बोलने में भी ईट ईट के चैंट लग रहे थे। इसके बाद वो बोलते हैं मैं तुझे इतना मारूंगा इतना मारूंगा कि तेरी फैमिली में फैमिली ने भी तुझे इतना नहीं मारा होगा और फिर से कोई नहीं पहचानेगा कि तू कौन सा ऊसो है, तू जे ऊसो है या फिर जिमी ऊसो है। एंड then यहाँ पे क्या होता है, जे ऊसो को उन्होंने धक्का दिया, जे ऊसो ने भी मारना शुरू कर दिया। इसके बाद क्या होता है, मारामारी कर रहे थे ये, बीच में न्यू डे भी आ जाती है। अब यहाँ से क्लियर पता लग रहा है कि जे ऊसो इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए जाएंगे, लेकिन उससे पहले नेक्स्ट शो में 6 मैन टैग टीम मैच होगा जहां पे जे ऊसो और न्यू डे साथ में होंगे और इनका मैच होगा इंपीरियम के साथ में। तो अच्छा लग रहा है देख के कि चलो डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक अच्छे स्पॉट पर इनको डाला है। इसके बाद शो पर Kabuki Warriors versus Kayden Carter Katana Chance का मैच था। विमेंस टैग टीम चैंपियनशिप के लिए अच्छा मैच था। पता नहीं मुझे कैसा क्यों लग रहा था कि शायद टाइटल चेंज हो सकता है आज, क्योंकि इतना क्लोज आ गए थे वो, बट एंड में कबूकी वॉरियर्स ने इंसेन एल्बो के साथ इस मैच में जो है विक्ट्री ले ली। इसके बाद शो पर हमको सैमी ज़ेन का एक जैकी रेमंड है ना शायद उनका नाम, उनके साथ दिखता है इंटरव्यू सेगमेंट, जहां पे जहां पे वो ये बोलते हैं कि अब मैं कोई अंडरडॉग नहीं रह गया हूं, अब मैं एक नंबर 1 कंटेंडर हूं चैंपियन बनने के लिए। तो ये सैमी ज़ेन की अभी देखते हैं उनका पाथ कैसा होता है रेसलमेनिया के लिए, क्योंकि लास्ट ईयर याद रखना कितने इंपॉर्टेंट स्पॉट में डब्ल्यू डब्ल्यू ने उनको डाला था, क्योंकि वो थे रेसलमेनिया नाइट 1 के मेन इवेंट में। इसके बाद गाइस आता है शो पर Cody Rhodes versus Shinsuke Nakamura के बीच में मैच, और ये एक बुल रोप मैच था। शुरू में तो bull rope match, bull rope का ज्यादा कोई यूज हुआ नहीं, एक बार वो कोडी कटर मारने के लिए बस उनको रोक दिया था, बाकी ऐसा कुछ खास यूज दिखा नहीं मुझे। एंड में मिस्ट आता है और उसके बाद Cody Rhodes ने वो ऐसा बुल रोप पकड़ के जो अखरोट है उनको डिस्ट्रॉय किया और क्रॉस रोड्स लगा के इस मैच में जो है उन्होंने विक्ट्री ले ली है। लेकिन एंड में आके ड्रू मैकेंटायर ने क्या किया, अटैक कर दिया Cody Rhodes के ऊपर, अपनी क्लेमोर किक भी लगाई। तो ड्रू मैकेंटायर बहुत गलत जगह पंगे ले रहे हैं और जो हीटेड रिएक्शन है वो उनको मिलता है। अभी यहाँ पे सीन मुझे पता है आज रॉ में क्या हुआ, क्या वो रिएक्शन अच्छा था या फिर नहीं, तो मुझे ऐसा लगा आज का क्राउड बहुत बेकार था, जितना अच्छे तरीके से उस चीज को कर सकते तो उन्होंने नहीं किया। क्राउड की तरफ से बहुत सारे साइन भी थे we want Cody के, लेकिन वो जो साइन थे ना वो ऐसा लग रहा था क्लियरली कि शायद डब्ल्यू डब्ल्यू ने ही उनको दिए, क्योंकि सबके लिखने के तरीके, कलर, कुछ तो ए फोर साइज में ही लेके आ गए। तो जो मैंने आपको कल वीडियो में बताया था कि एक स्टोरी का पार्ट है, ऐसा लग रहा है कि वाकई में वो एक स्टोरी का ही पार्ट है। जिस तरीके से डब्ल्यू डब्ल्यू ने भी कमेंट्री टेबल से भी इतना खुल के इसको बोला, तो हाईजैकिंग जैसा तो मैं ऐसे कुछ बोलूंगा नहीं, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने खुद से ही ऐसा दिखा दिया कि जैसे कि हाँ भाई ये चीज सच में हो रही है। अब Cody Rhodes ने अपना कोई डिसीजन नहीं लिया, लेकिन Cody Rhodes ने ट्वीट जरूर किया जहां पे वो लिखते हैं appreciate the passion, God bless you all, but trust me. बस उन्होंने सिंपली इतना कह के अपने डिसीजन के ऊपर कुछ बोला नहीं है और ऐसा लग रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू सारी चीजें होल्ड करके रख रही है। वो जो प्रेस इवेंट होने वाला है स्मैकडाउन से पहले वेगस के अंदर, वहां पे डब्ल्यू डब्ल्यू फाइनल चीजें बताएगी। बट एक्सपेक्टेशन से तो भाई मैं सही बताऊंगा, आज Raw में जैसा क्राउड को करना चाहिए था वैसा हंगामा हुआ नहीं, लेकिन Cody Rhodes कम बैक करेगा, Cody Rhodes भरोसा दिला रहा है, तो Cody Rhodes कुछ ना कुछ तो करने वाला है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आपसे मजे ले लेगी।